सर जी, ये वीडियो सारे लोगों के लिए ज़रूरी है और इतना ज़्यादा ज़रूरी है कि आपके दोस्त, रिश्तेदार, ख़ानदान, मोहल्ला कभी भी छः महीना, साल भर, दो साल बाद भी अगर कोई भी, अगर आप ना भी आएँ, दूसरा कोई भी आना चाहते हैं यहाँ, तो भी ये वीडियो आपके लिए इम्पोर्टेंट है, भले ही आप यहाँ ना आ रहे हैं। रीज़न क्या है मैं बता दूँ कि अभी आ, कल मैंने वीडियो लोड किया था ना, अपलोड किया था तीन, कि कुछ कंपनी है हायरिंग कर रही है, ठीक है, और वीडियो लेट अपलोड करने की वजह से तो दो तारीख वाला तो इंटरव्यू मिस हो गया था, तो कुछ लोग इंटरव्यू के बाद पहुँचे। तो उसके बाद अभी इंटरव्यू है, कंटिन्यू चल रहा है, इंटरव्यू बंद नहीं रहता, बीच बीच में होते रहता है। तो जो वहाँ के एचआर हैं, मेरे दोस्तों में से हैं, तो उन्होंने मुझे कॉल किया कि इंटरव्यू ख़त्म होने के बाद कुछ लोग आए थे, तो उन्होंने उनको वापस नहीं किया, उनकी सीवी लेकर रख लिया और उनको एक डेट बताया कि भाई आप अपनी सीवी जमा कर दिए जाइए, ठीक है ना, और फला दिन इंटरव्यू है, हम आपको कॉल करेंगे। तो फिर उन्होंने ये चीज़ तो उनको कह दिया, फिर उन्होंने मुझसे कहा कि जितने भी लड़के हैं विजिट वीज़े पे यहाँ मौजूद हैं, खुद से आए हों, किसी दूसरे के थ्रू आए हों, या मेरे खुद के जो आने वाले हैं वो, ठीक है ना, उन्होंने कहा कि ये चीज़ें लड़कों को बता दो, करना क्या है, किसी के भी थ्रू आओ, आप आओ, आपका दोस्त यार, रिश्तेदार, ख़ानदान, कोई भी आए, कोई भी, ठीक है ना, सारे लोगों का एक ही चीज़ है। उनका ये कहना है कि बंदा यहाँ आ गया विजिट वीज़े पे, ठीक है ना, और आने के बाद अपनी सीवी वो फ़ौरन ले जाके जमा कर दे, ठीक है, भले ही उस दिन इंटरव्यू ना हो, सीवी ले जाके जमा कर दे, ठीक है, और सीवी के ऊपर एक चीज़ मेंशन कर दे, ऊपर सबसे ऊपर हेडलाइन में एकदम, जिसमें साफ साफ दिखाई दे, I am ready to do any type of job, मतलब कुछ भी मिले मैं करूँगा, ठीक है। अगर ये उस सीवी पे मेंशन कर देता है तो किसी न किसी किसी न किसी कैटेगरी में वो सेट कर देंगे, ठीक है ना। अच्छा, मैं क्यों कह रहा हूँ ऐसे, पहले सुन लो कंपनी के बारे में। कंपनी जो है ये यूएई की, अगर मैं ये कहूँ तो नंबर दो पे है, ठीक है ना। चार पांच कंपनियां हैं जो पूरे यूएई को कंट्रोल किए हुए हैं। कंपनी तो बहुत सारी है, हज़ारों है, ठीक है ना, लेकिन जो सबसे टॉप लेवल पे है उसमें से नंबर दो पे है, ठीक है। आप जब जाएंगे ना इंटरव्यू के लिए आपको समझ में आ जाएगा कि आप आए कहाँ हैं, ठीक है, ये हो गया। और पूरे यूएई के अंदर में शायद ही कोई ऐसा सेक्टर बचा हो जहाँ पे जिनका कॉन्ट्रैक्ट इनके पास ना हो, चाहे वो dubai airport हो, ठीक है, dubai airport ना, सारे एयरपोर्ट की मैं बात कर रहा हूँ, सारा पूरे यूएई के अंदर में जितने भी एयरपोर्ट हैं, चाहे वो सारे एयरपोर्ट्स हों, शिप वाले जो बड़े बड़े पोर्ट हैं, जो पानी की जहाज़ आती है, कंटेनर वगैरह, या जो सेवन स्टार जो बड़े बड़े क्रूज शिप होते हैं, ठीक है ना, वो पूरा सेक्शन इन्हीं के हाथ में है। जितने बड़े बड़े होटल्स हैं यहाँ पे, ठीक है ना, three star, five star, seven star hotel, वो भी इन्हीं के हाथ में, इन्हीं का कॉन्ट्रैक्ट है।
और कंस्ट्रक्शन लाइन से जितने लोग हैं वो भी इन्हीं के कंस्ट्रक्शन में हैं, इन्हीं के कॉन्ट्रैक्ट में हैं। सिक्योरिटी गार्ड का बहुत बड़ा काम है, वो भी इन्हीं के पास है। बैंकों के अंदर में जो मेंटेनेंस का काम होता है, एटीएम कैश वगैरह लोडिंग अनलोडिंग का, ठीक है ना, वो भी इन्हीं के पास है। अरे आ, मैं अगर लिस्ट बनाने बताने बैठूंगा ना तो आप लोग सुन सुन के पागल हो जाओगे। मतलब कोई भी कैटेगरी ऐसी नहीं है कि जो सेक्टर इनके पास ना हो, और हर सेक्टर में इनको कोई ना कोई आदमी चाहिए होता है, ठीक है ना। अंगूठा छाप से लेके एकदम टॉप लेवल तक का आदमी इनको चाहिए होता है, उसी हिसाब से ये इंटरव्यू लेते हैं, ठीक है मेरे भाई। तो आप सिक्योरिटी गार्ड हो, सेल्समैन हो, या आ, समझ लीजिए कि होटल के से रिलेटेड हो, या आप ड्राइवर हो, या आप क्लीनर हो, या आप कंस्ट्रक्शन में बिल्डिंग लाइन का हाँ काम करते हो, कुछ भी करते हो, कोई भी कोई कुछ भी काम करते हो, इनके पास हमेशा ओपनिंग रहती है। और एक महीने के अंदर अंदर चार से पांच बार ये इंटरव्यू लेते हैं अलग अलग टाइम पे, ठीक है। तो इन्होंने मुझसे कहा कि बंदों को लोकेशन दे दो, बंदा आए, कोई फ़ोन नहीं करना है, कोई ईमेल एड्रेस इनका नहीं है, ठीक है। जहाँ पे जाके सीवी जमा करनी है ना, वो एड्रेस और उसका गूगल मैप का लोकेशन वीडियो के लोके के डिस्क्रिप्शन में लिंक पड़ा है, मैं उसमें डाल दे रहा हूँ, उन्होंने मुझे दिया। आपको क्या करना है कि जिस जैसे ही आप यहाँ पे आए दुबई के अंदर में किसी के भी थ्रू, ठीक है ना, आ गए, सो लिया, खा लिया, इत्मीनान कर लिया, नहा धो लिया, ठीक है। उसके बाद यहाँ का मोबाइल नंबर एक परचेस करो, सिम सिम परचेस करने के बाद वो सिम अपनी सीवी में लगाओ, ठीक है ना। सीवी में लगाने के बाद ऊपर में जो सबसे हेडलाइन है ना, वहाँ पे लिखो I am ready to do any type of job, ये मेंशन कर देना। तब वो क्या करेंगे, उनके पास स्कोप आ जाएगा कि ठीक है भाई, ये आज तो सिक्योरिटी गार्ड का इंटरव्यू है, इसमें बुला लो। वो हाइट वगैरह भी देखते हैं, सीवी में लिखा रहता है हाइट कितनी है, ठीक है, वेट कितना है, तो उसके हिसाब से वो डिसीजन लेते हैं। अच्छा सेल्समैन का चाहिए तो उसमें बुला लो, अच्छा वेटर चाहिए तो उसमें बुला लो, अच्छा क्लीनर चाहिए तो उसमें बुला लो, अच्छा बिल्डिंग के अंदर में मेहनत करने के लिए मजदूर चाहिए तो उसमें बुला लो। वो सीवी के हिसाब से देख के डिसीजन लेते हैं कि किसको किस कैटेगरी में बुला के सेट कराना है, ठीक है ना। तो आप बस खाली तैयार हो कि सर हम कोई भी काम करेंगे अपने हिसाब से देख लो, जो भी आपको बेहतर लगे। ये तो मैं एक चीज़ कह रहा हूँ कि ताकि आपका सिलेक्शन आसानी से हो जाए, ठीक है। तो करना क्या है, कुछ नहीं करना है। आने के बाद जो मेरे खुद के लोग आ रहे हैं, जिन्होंने मेरे पास थर्टी फाइव वाले पैकेज में अप्लाई किया है, जो आने वाले हैं मेरे अपने भी, वो भी सुन लें, दूसरे तो छोड़ो, वो तो उनको तो मैं बता ही रहा हूँ क्या करना है। जो मेरे खुद के हैं वो भी, आप जब यहाँ आ जाएंगे, आने के बाद यही वीडियो के डिस्क्रिप्शन से उनका एड्रेस और लोकेशन लो, गूगल मैप पे लगाओ और सीधा जाओ, प्रिंट आउट करके हार्ड कॉपी आपका जो भी सीवी है और जो भी डॉक्यूमेंट लगाना चाहें आप उनको देने के लिए, वो एक ही स्टेपलर में स्टेपलर करके ले जाके उसी जब लोकेशन पे पहुंचोगे फिर वहाँ पे गार्ड खड़ा रहेगा, बोल देना कि भाई ये मेरी सीवी है, ठीक है ना, मैं आने वाला जो इंटरव्यू हो वो अटेंड करूँगा, तो आप प्लीज़ इसको सबमिट करवा दीजिए। तो वो सीवी आपसे लेके सबमिट कर लेगा, ठीक है। Calling Number आपको उसमें रहेगा ही। तो जैसे ही आ, कोई इंटरव्यू वाले, जैसे मान लो कि दो तीन दिन के अंदर में इंटरव्यू होने वाला है, तो वो क्या करते हैं, सीवी सारी जितनी इकट्ठी रहती है ना, तो उसमें से देखते हैं। मान लो जैसे सिक्योरिटी गार्ड का इंटरव्यू है, परसों सिक्योरिटी गार्ड का इंटरव्यू है, फिर वो सी सीवी देखना शुरू करेंगे कि सीवी के हिसाब से कौन कौन सा बंदा जो है सिक्योरिटी गार्ड में फिट हो जाएगा, तो उसको वो कॉल करेंगे कि भाई परसों आओ, तुम्हारा इंटरव्यू है, ठीक है। अगर इसी तरीके से वेटर का, इसी तरीके से सेल्समैन का, इसी तरीके से सारी कैटेगरी, ठीक है, हाउस कीपिंग का, ड्राइवर का, ए टू जेड कुछ भी छूटा नहीं है। तो 99% चांस है कि जो मैं बता रहा हूँ, अगर आपने ये फॉलो कर लिया, ठीक है, आपका काम इंशाल्लाह होगा ही होगा, ठीक है। एक रुपया भी नहीं लगेगा, ना वीज़े का पैसा लगेगा, ना कंसल्टेंसी चार्ज लगेगी, और ना ही कोई मीडिएटर है, कोई नहीं है। समझ में आ गई मेरी बात? जो लोग यहाँ विजिट वीज़े पर आ चुके हैं, जॉब ढूंढ ढूंढ के थक गए हैं, पैर दर्द करने लगा है, ठीक है, अब ये सोच रहे हैं कि यार लगता नहीं होगा, घर जाना पड़ेगा। आप एक बार जो मैं बता रहा हूँ, जो लोकेशन दिया है, एक बार लास्ट टाइम लोकेशन ओपन करो, जाओ, अगर कोई इंटरव्यू आप पहुँचे, इंटरव्यू हो रहा है तो वो इंटरव्यू अटेंड कर लो, अगर इंटरव्यू नहीं हो रहा तो सीवी सबमिट करके चले आओ, ठीक है। एक बार ये भी ट्राई करके देख लो, इंशाल्लाह उम्मीद है कि हो जाएगा, ठीक है मेरे भाई। तो ये वीडियो जो है हमेशा के लिए है, ठीक है। आप तीन महीने बाद आओ, छः महीने बाद आओ, साल भर बाद आओ, दो साल बाद आओ, पाँच साल बाद आओ, आप ना आओ, कोई दूसरा आ रहा आपके जानने वाला, आप उसको ये चीज़ सजेस्ट कर दो, ठीक है, ये लोकेशन उसको दे दो, तो बहुत फ़ायदा होगा, समझ गए। अगर आप नहीं आ रहे हो तो दूसरे का फ़ायदा हो जाएगा, ठीक है मेरे भाई। तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट थी, इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाया। हालांकि रात में ही बनाना था, लेकिन इतनी रात हो जाती है कि फिर हिम्मत नहीं पड़ती बनाने की, इसलिए अभी बना रहा हूँ, ठीक है।